हेलो फ्रेंड्स वेलकम चुमाईनी व्लॉग पिछली बार यहीं से मैं व्लॉग बना रही थी तो मैं च्छत पे आके यहां पे व्लॉग बना रही थी लेकिन उस टाइम पे अभी शुरुवात की काम की तो यह देखे यहां पे टीन लगा दिया इन्होंने यह देखे च्छत पे कोई सोर्स ही नहीं अब निकलने का अब सिर्फ खेतों में जाना है वह देखो सच्चन बैठ भी गया है अभी इनकम्प्लीट काम है यह देखो अच्छा बना है वैसे यह अभी इनकम्प्लीट है अभी कहां से पता चलेगा यह देखो अभी गंद भी पड़ा हुआ इदर सब कुछ यहां से थोड़ा सा वीव देखते हैं बाहार का यहां बेवाव किती चंडी हवाई सच्चन इदर बहुत चंडी हवाई यह देखो यहां से पूरा मतलब बदर्वा का एरिया के निखता है यह देखो यह पाहाडियां यहां पर बदर्वा का एरिया देख रहा है पीछे बैक साइड में बदर्वा है तो यहां से सूरज पढ़ रहा है इसलिए दुंदला साहरा है तो यह देखो नीचे यह पढ़ रहा है सच माल मैं नीचे देखतयू निचे आपना है यहां पर तो काफी चेलिंग हो गए यह बदरवा में अभी नहीं है क्योंकि वहां पर ठंडा एरिया नहीं जल्दी पेड़ पर फूल या पत्ते नहीं होगते हैं तो यहां पर बहुत गरम हैं मतलब जैसे जमूल में होती ना गर्मी तो वैसे होता यहां पर यह देखो पत्त है इस फूल्ब हूद हो फूल यह सामने पत्ते बने हैं तो अब मैं नीचे जा करें मठी देखूंगी मठीर मानमी कश्रा काम है यह देखो ममी घी बना रहे है मेरे मम्मी बहुत कम ज़ोर है क्यूंकि यह बैठते नहीं थड़ा कड़ा कर देरगागा पापा भी इन्हें पूरी लाइफ काम किया और यह कहते हैं कि मुझे बैठके नहीं मतब बनता मुझे काम ही करना है और यह देखे अब आइस्ता आइस्ता ना यह मखन पिकल रहा है फिर घी में कनवर्ट होगा लेकिन इसको टाइम लगता है देखा अब यह वाली नहीं यह यह देखो बस और खाने के लिए भी रखाए थोड़ा सा यह पिकल भी रहा है तो इसको हाटली किते दस-पंदा मिनट में हो जाए ज्यादा है तो इसलिए आदा घंटा लगेगा तो आपको अब भी जाएंगे अभी मैं आपको भी दिखाऊँगी जो मम्मी ने खाने के लिए रखिये ठेओर जब की बनाएंगे तब भी बनाएंगे ठीक है यह यहाँ पर साथ महें देहीं लगाकर रखा यह कल दीए जाएगा यहां पर क्योंकि गाये को बच्छा होगा है ना चोटा तो इसलिए इतना दूर बन रहा है अजकर यह देखो गही ना थयार हो गया है मनमी मक्खन तपाई थी ना तो ममी बहार चले गया उनने मुझे बोला यह देखे तो यह देखे बन रहा है अब आजम इसको पांस विनिट लगेंगे यह देखो यह दबबे हमने भाझ कर दिय कि यह अभी में और यह यह पाक कर रहे थे तो यह देखे, फ्रिज में डालके यह सैट हो चुका है इसमें, पकरना, एक डपा ये है, ये देखे, एक ये, फिल हो गया, मतलब चार बाँच किलोग ही निकला, ये देखे, दो किलोगा, ये इसमें भी निकल दिया हमने, और ये देखे, किलोगा, ये की ये अब अलमीरा मे डाल देखे, क्योंकि मैं बहुत थक गई हूँ, आज दिन भर ये मम्मी के साथ हेल्प करकर के, तो अभी ये आये थे स्कूल से, फिर, फाइनली हमने ये काम खतम कर दिया, तो अब हम सोने की तयारी कर रहे हैं, तो देखे इनको, आज हम काफी दिनों के बाद, आपके साथ बात कर रहे हैं, कि, कि, सच में मुझे भी बहुत पेन है आज कर, तो ये देखो, इनको भी इनकी शकली देख रहे हूँ, आप, एक्स लोग में मैं आपके साथ मिलूंगा, मुझे टाइफाइड हुआ था, फ्रेंड्स, इसा मतलब माइनूट से स्टार्टिंग थी, तो ज सारी चीज़ें, क्योंकि इनको खाने में भी कोई, मतलब गरम चीज़ें बंद थी, तो आज तक ये, मतलब एक हफता हो गया है, तो आज तक ये बिल्कु ठंडी चीज़े खाते हैं, जिसके वज़े से इनको हिम्मत भी नहीं रही है, और कुछ भूल भी नहीं बात रहे है ये इनके साथ, और किनके साथ, किनके इस बाज़े साथ, सरिष्टा के साथ, ओके, हम आपके साथ अच्या तरह बात करेंगे, फिल्हाले भी कुछ श्रीर जवाब दे रहा है, ठका हूँ खावरे हो, जवाब दे रहे हैं, जो आज़ गो सकता है कि इतलाष्ट का दीनना, क्या बोल रहे हैं इनकी पटाई करते हैं आज मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में इनकी पटाई करते हैं प्लीज जो भी हमारी वीडियो को देखता है ना प्लीज व्यू करते हो तो प्लीज सब्सक्राइब भी करतो आप से इतनी रिक्वेस्ट करते हैं ओके बबाई